CBSC 12 परिक्षा रद करने के बाद मतिवदेश की सरकार ने भी बड़ा फैसला लिया है और आज मुख्यमंत्री शिवरासीन चोहान ने राज्यमंत्री स्कूल शिक्षा मंत्री और तमाम शिक्षा से संबंदित अधिकारियों के साथ मंत्राले में एक बड़ी बैठक की थी और क्रीबन एक घंटे ये बैठक चली मंत्री समू का एक गठन किया गया है जो हर अपते मुख्यमंत्री शिवरासीन चोहान को रिपोर्ट देगा वहीं बात की जाए तो विशेशक्यों से भी जो है सरकार चर्चा करेगी और 10th, 11th और 12th की जो अर्दवार्शिक परिक्षाए होती है उनके अनुसार ही जो है 12th के रिजल्ट बनाया जाएगा इसके साथ ही मुख्यमंत्री शिवरासीन चोहान ने ये भी कहा है कि जिन बच्चों को एक्जाम देना है अगर कोरोना समाप्त हो जाता है कोविट के बाद वो बच्चे एक्जाम दोबारा 12th क्लास के दे सक लेकिन ये परिस्थिती तब उत्पन होगी जब कोविट पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा तो कह सकते कि आज मदबदेश की सरकार ने बच्चों के हित के लिए एक बड़ा निर्ने लिया है और मदबदेश में बार्वी की जो परिक्षाएं हैं उन्हें रद कर दिया सार चात्रों के हित के लिए एक बड़ा फैसला सरकार ने लिया निश्चित रूप से भारत सरकार ने जिस परकार से कल विद्यारतियों के जीवन की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए निर्ने किया है कि परिक्षाएं नहीं लेने का हमने भी अपने प्रदेश का पुरा कोरोना की स्थितिक आकलन किया है और उसके बाद में यही निर्ने किया है कि हम भी बार्वी की परिक्षा नहीं कराएं तो कि कोरोना भी समापत नहीं हुआ है कमजोर जरूर पड़ा है इसके साथ ही मंतरी समू का भी गठन किया गया है जो इस विसे में चर्चा करेगा कि रिजल्ट किस प्रकार से बनाये जाए किस प्रकार से यह पूरा आकलन किया जाएगा और बच्चों के लिए रिजल्ट बनाये जाएगा उसको वेटेज दे करके उसके आधार पर हम रिजल्ट सी तयार करें है मदबदेश का शहर इंदौर इस शहर को मदबदेश की आध्योगीक राजधानी भी कहा जाता और इस शहर में मदबदेश की सबसे ज़्यादा आथिक गतिवीदिया होती है लोकडाउन की वज़े से इस शहर में कई सो करोर रुपे का ये कहा जाए के नुकसान हुआ है लेकिन अब अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है इस वक्त मैं इंदौर के रेल्वेस्टेशन के अलाके में मौजूद हूँ अनलॉक के बाद से यहां ये कहा जाए कि आवाजा ही तो कुछ हद तक शुरू हुई है लेकिन अब भी जो कॉम्प्लेक्स हैं मौल्स हैं वो पूरी तरीके से बंध है मैं इस कॉम्प्लेक्स की तरफ आपको इशारा करके दिखाता हूँ कि यहां जितने भी शॉप्स है वो ज्यादा तर इलेक्ट्रोनिक्स या मॉबाइल शॉप्स थी जो पूरी तरीके से बंध है तो निश्यत रूप से जिस तरीके से गाइडलाइन आई है उसी हिसाब से शहर के अंदर अनलॉक की प्रक्रिया चल रही है अटो रिक्षास चलते वे नजर आते हैं लेकिन यहां सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क को लेकर यह कहा जा रहा है कि इन दौर शहर में लोगों में अवेरनेस ज्यादा है यहां आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में कि भ काने खुलने से कोछ थोड़ी राहत मिली है हाँ राहत भी मिली है विर लोग तो नहाई है व्याति नहीं थे नहीं नहीं है नहीं कोई बिना मासक के लोग दिख जाते श्तक्ष से भी ला परवा ही है तो ये ला परवा ही ही जो पालन कर रहा है यो पारण करने रख रहे हैं यह देख सकते हैं कि वह चल रही है लेकिन इसके आंदर भी सिफ दो लोगों को बैठने की अजा़त यहां एक आटो भी खड़ा है कोशिश करूँगा कि इन से भी समझ लें अब आपका यह रिक्षा आपका नहीं है आप कहां से कहां से आ रहे हैं भाई साब नाराज हो गए हैं शायद हला कि मास्क लगाया हुआ है उन्होंने मैं यहां आकर कोशिश करूँगा कि आटो पहन रही है थोड़ा बिजनेस में उठाव आया अपकी तो खला भूज चलती है का और कुछ बिन यहां पूरी साथानिया रख रहे हैं जी हाँ सेनिटाइजर मास्क अगर अगर्या लगा रहेंगे कितने सवारी बठाने की जासत में दो सवारी के साथ ही करना पड़ा है लेकिन अनलॉक हो चुका है अनलॉक के सितिया बन चुकी है इंदोर शहर के सूरतेहाल कुछ इस तरह के हैं कि इंदोर में आप कोविड पॉजिटिव पेशन्स की गिंती काम हो गई है प तकरीवन साड़े 300 के आसपास कोविड पॉजिटिव पेशन्स सामने आये थे लहाजा धीरे धीरे शहर के अंदर नॉमलाइजेशन की स्थिपी बन पी हुए नजर आ रही है अरविन के साथ त्याप शेक इंडिया न्यूस इंदोर पोरोना की पहली लहर में 84 दिन और अब पोरोना की दूसरी लहर में 47 दिन बंद रहने के पाद खंडवा के बाजार आज से खुल रहे हैं आप देख सकते हैं मेरे पीछे कि आज और इवन फॉर्मूले से बाजारों को खोला जा रहा है और आज पहली दिन जो है यहां के ब जो है यहां पर बाजार भोल रहा है और किस तदा के नियमों का पालंद कराए जा रहा है नगर निकब के बाजार अभीकारी अशुपतारे साथ में है उन से जानने की कोशिश करते है कि आज किस तदा हम पे नियमों का पालंद कराए जा रहा है जिला प्रसासंदार है कोव पुरी पुली रहेगी और समस्त दुकांदारों से भी अभी अपिल की जा रही है कि आप गुविट-19 के सभी नियोंगों का पालन करें आप यहां जो गहा का है वह मास्क लगा है इस प्रकार की पूरी समझाइज दी जा रही है टीम द्वारा कि अब कुह ब्यापादियों के बात करने की कोषिश करें गे और जानने के कोषिश करें की जब बाजार खुल रहा है ये टारूरं में बात कुला है कैसा क्या pum Resipon में बाद करेंगे लोग पालेंगे सब measurement क्या आप लोगोंने मैं युक्त कि तो व्यापादियों का कहना है कि शाषन की गाइडलाइन के साफ से चलेंगे और आप देख सकते हैं कि नगर निगम की तीन वारा नियमों का पालन कराने के लिए जिस परकार से लगातार आरही शेकायते हैं कि इस परकार से मऱ्यद्यस में घौतितिक प्रदेश किन ग्रामों के लोग आए हुए यह इन्हें क्या जानकारी पहले थी यह क्या गुरहनता बहुता है कि मेरे नाम सिंद कुमार कुछवाहा है और मुझे आज मालों पड़ा कि यहां प्रिमें जो लग रही है तो कैसे आपको जानकारी मिली कि हम लगवाएं यह कोलेज में हम प करवा रहे हैं कि अध्यां पूरी पूरी दूर है वैक्सिनेशन करना चाहिए और भी हम अकेले को नहीं सभी को करना चाहिए जितने भी ग्राम बाती है सभी को वैक्सिनेशन करना चाहिए यह अपने जंदिरी को सही सरीके से चलाना है जीना है इस जीवन में तो वैक्सिने तरह दिनों से जो रज चला रहे हैं उसका असर साथ दखाई दे रहा कि किस प्रकार से वैक्षिनिशन ग्राम इस तरह पर पहुंचा है क्योंकि लगण फुल गया तो लोग कहीं निकल कर बाहर आ रहे हैं और जो बरहांतियां कि उनको भी दूर करने की कुछ वज़े रहे हैं जिनके कारह उनको वैक्षिन लगवाना और तीसरा एक सोचल मीडिया या वाटसप में ये चल रहा था कि वैक्षिन लगवाने के लुक्सान है इसलिए वह बहुत सारे लोग धर्मे थे राजसरकार का असार विल्कुल है वैक्षिनेशन का लेकिन वो सहरी चेत्र में जाद बन बाडामे होती हो इसतो बसक्तार या विल्क माथ में जादा हो तो पहले आप समझाने को मिलता होगा और अब यह अध्यार लोग लगाने के लिए अभी लगाने के लिए अव countless वाजितों करो वालतितु में करों तो लोग के टैयार नहीं है सभ़ाई these 10 12 लोगों से बात पर जाके लोगों को ग्रामेट शेत्रों में भी पहले सुरू में अस्कताल में 20 मार्च को वेक्सिनेशन हुआ हूँ, वहां 140 लोग आए, वह काफी रच वाकी काफी लोग हुआ हैं जो वेक्सिनेशन लगवा रहे हैं, अब उनको भुखार आने लगा तो उसके करण और चाह बाहते हैं, काफी लोगों को भाइनीशन लाय धूंतिया, प्रशाशन ने, संग्ठन ने काम किये हैं, कि कैसे लोगों को वेक्सिनेशन के प्रधी जागरु को या है, उसका अब शाहरा दिखाई रहे सकते ही, क्योंकि लोगवा दूख गलाया, तो कई न कई लोग वेक्सि ग्रामीन अंचलेंज जहां पर नो मास्क नो सर्विस नो मास्क नूम पेस्ट कि जो किसा नॉठ की प्रक्रिया के शुरू की गई आज शासान प्रिशासन ने चुनवाडा को अनलॉक कर दिया है जिस पर और देवन का टेशन फोड़ा अपनाया गिया है एक दुकान छोड़के अगली दुकान चिनवाला में खोली जा रही है जिस पर वैपारियों ने अपना विरोध भी चताया है क्योंकि यह जो है नंबरिंग प्रॉपर जो है विवस्था उसकी नहीं हो पाई तो लोगों को यह समझ में नहीं पाया है कि उनकी दुकान और्ड को शायद यही नहीं पता है कि कौन सी दुकान और्ड में आरी है कौन सी दुकान इवन में आरी है हम इस वक्त कुछ वैपारी हमारे साथ मौजूद है मुन से बात करते हैं वो कितने खुश है इस फॉर्मुले से कुए 60 दूं के बाद यह दुकाने खुली है तो उनके वबस्ता बन पाईगी यह वबस्ता तो अब प्रशासन के हिसाब से चलना पड़े का हम लोगों को तो कि अभी सब उनी के हाथ में है आज उन्होंने बोला एक नमबर आपकी दुकाने आप खोलना है तो हम लोगों ने खोलके बैठे हैं अब कल दो नमबर वाला आएगा व ना सभान ना सामान खरीजा जाए ना वो दुकांदार जो बिना मास लगाए गरहा का इसको दुकान बेचे कितना सेहमत है अप और इसको कैसे जो है वह आप लोग करें जा शाइख यह विवस्ता सक्षा of अजय कुलेंगे एक दिन बंन करेंगे उपछा स्बहुत है थैजनल जोडेंगे तो दो नंबर है टूंस्पा बताते हैं अब देखते हैं क्या होता है तेखिए बिल्कुल जो है वेफारी जो है काफी नाराज भी है क्योंकि वेवस्था प्रॉपर नहीं बन पारी है साथ दिन से इनका वेफार भी बन था उसके बाद अब जो है मैं सिर्फ तीन दिन दुकान खोलने के आदेश इनको मिले हैं एक नंबर और दो नंबर के हिसाब से यह बात जरूरी सच भी है कि लोग यहां पर सोशनल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए फिलहाल नजर नहीं आ रहे हैं लेकिन प्रशासन का यह आदेश है कि प्रॉपर ग कुछ देखने वाली होंगी कि राजगीर जिले में अनलॉक की प्रिक्रिया की गई है आज पूरा बाजार खुला हुआ है हम देखेंगे यह मुख्य मारज बाजारें काफी कम भीड हैं लोग जो दुकानदार है वह भी नियमों का आलन कर दो पूरा नजर आ रहे हैं हाला क कि जो ग्रहक देखेंगे तो वह कुछी कम मात्रा में घर सोथ घरों से निकल रहे हैं लोग अति आवश्यक जो चीजें हैं वही लेने के लिए कुछ निकल रहे हैं यह देखिए आप कपड़े की दुकान पे देखेंगे तो अभी ग्रहकों की संख्या जो है वो नहीं आ प अब आपको पता है कि अब आपको पता है कि पूरोना महामारी चल रही है जो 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 अब आप यह दुकान दार वेट जो दुकान सामन्त खरीद रहे हैं इनको दिखाते हैं काका मास कहा है अपना माल देखिए मिश्यत तोर पर लापरवाहिया जो है मुझे जरूर दिख रही है लोगों को अभी भी जो भै है खोफ है वो नजर नहीं आ रहा है ठील को नगर फिम जरूर दी गई है लेकिन हाला जो है वो बिगरने की साशंका लग रही है अब देखिए यह जो दुकाने यहा दूटि है कि अहीं अधस्य बजाए आए मामा मां कर रहा चौक अधियुमं का कौरोना गाइड लाइन गयर कर रहे अधार यहां चोग रहे फर और आटेस्टिंग के लिए जूटी लागा दीए जोभी लोग दिख रहे हैं जिन लोगों को टेस्टिंग है को आधिए पर द रहा है कुछ यह जो बिना मास्के भी है उन लोगों की प्रोने टेस्टिंग चल रही है देखिए यहां पीपल चुराय फे पर को रहा है ताकि को रोका जा सके यहां पर जो गुक्ष वो है को रहे हैं क्या आप कर रहे हैं यहां पर आज जो लाग दोन में डी गई है दस से च संक्रमन को रोकने में मदद मिल सके मार्केट में भी हम जो सबजी वाले हैं और जो जहां पर ज्यादा आजिक महात्रा में ग्राग की उपलब देता रहती है वहां उन लोगों का भी हम टेस्ट कर बार रहे हैं ताकि संक्रमन फेलने से रोप सके संक्रमन रोकने के खाफी प्रयास किया जा रहे हैं लोगों का टेस्टिंग भी क्या जा रहा है जो फाल्तू गुमते नजर आ रहा है बिना मास्क के नजर आ रहा है या जो स्वेच्छा से भी कराना चाहा रहा है उनका कोरोना टेस्ट हो रहा है आप कोरोना टेस्ट कर रहा कि लोगों की टेस्ट करवा रहें सेंपल काम्ट अपना सकता बिना산 मास्क वालों को कोरोणा टेस्ट कर दिया जा रहा है उनको पकड़ा टेस्टिंग के यहां पर कर वालो यार कोई तीकल में का बदेगे अभी तक किते लोगों का कोरोने टेस्टिंग है अभी प्रेक्रिया चालू हुए कि बाजार में भी कम हो लोग कम आए जिसको लेकर जो बीना मास के गुम रहे हैं उन लोगों के कोरोना टेस्टिंग भी कि जा रही है ताकि कोरोना संक्रमंट रोका जा सके लागडाउन तो लगा दिया गया करोना के संक्रमन को हटाने के लिए लेकिन इस लागडाउन से कितने लोग प्रभावित हैं हम उनका जमीनी इस्तर पर एक एनलिसिस कर रहे हैं हम उन छोटे ठेला वाले छोटे व्यापारियों से बात करने की कोशिश करते हैं लगाता ठेलों पर सब्जिया फल लगा करके बेचते हैं अपने परिवार का भराल पोजिशन करते हैं यहां पर कुछ ठेले वाले हैं जो घूम फिर करके लोगों के घरों तक सब्जिया और फल पहुचाते हैं लग्दाउन में कितनी परिशानी हैं जैननी के कोशिश करते हैं को हम लोगों सब्सक्राइब माल लाते हैं कि हम और प्रॉपेट होता था बहुत परिशाने समय की निश्यता बहुत जादा है और उस समय की निश्यता बहुत जादा एक और है ब्यक्ति है किस सरे की परिशानी तुम से हो रही है चलिए कुछ दुकानदार बात करने से बच रहे हैं ये दूद बाले हमारे पास है दूद बाटने में कितनी परिशानी होती है बहुत परिशानी सर दस किलो मीटर साइकल चला के आ रहा है और वो भी नहीं विक पाता अभी भी बचा है दो लीटर दूद तो भी नहीं विका है ना दुकान है ना सब बंद हैं क्या करेंगे मजबूर है घर लेके जाएंगे गर्मी हो रही फट जाता है तो मैंक देते हैं वो क्या करोगे खरीब आट 40-50 पर पहुँचा दूद हमारा कोई रेट नहीं है परिशानी है सब लोक्डॉThis हमें दुकान 어느 चलता है तो अब सभी बंद है तो क्या कर सकती मजबूफी ? कि इस तरहह का दूद बेशते थे गाउं से आते थे दूद बेशते थे लेकिन उनको परिशानी इस तरह की हो रही कि उनका दूद पूरी तरह से बिकनी पाता गर्मी का मौसम है दूद को स्टोरेज भी एने वो लोग नहीं कर पाते और उनका दूद खराब हो जाता है मेरे साथ एक सब्जी वाले सब्जी दुकांदार से हम बात करने क कोशिश करते हैं अब यह सब्जी वाले किस तरह की परिशानी इस लॉपडाउन में आपको हो रही है अब जो जमीन पर लागार के बैठते थे थोड़ा बहुत परिशानी होती जिए छाए धूप में खड़े हैं अब जैसे भी अपन जैसे चाहर के राख आज़े भीड ल लगाए हुए है लोग जमीन में सब्जिया लगाते थे प्रॉपर तरीके से सब्जिया होती ती ग्राहक को तॉलने में ग्राहक को सेलेक्ट करने में परिशानी नहीं होती थे लेकर वो परिशानी ग्राहक भी हमारे साथ है किस तरह की परिशानी आपको सब्जी भाजी खर बढ़ाई होते हैं करा दूँद्ल में ना तो भाई तरीकी से तरेके से इधर उधर निकल सकते हैं और कई प्राब्लम्स क्रिएट होती हैं तो इस तरह से जहां ब्यापारी परेशान है चोटे ब्यापारी परेशान है और उनके सासाथ फल वाले भी परेशान किस तरह से गूम रहे हैं फिर रहे हैं सब्जियां बेच रहे हैं कुछ ग्रहक भी हमारे बीच है किस तरह की परिशानी आप लोगों को होती है खरीदने के लिए आना पड़ रहा है क्या परिशानी है लगवाने आये थे उस बहाने से फिर थोड़ा बहुत मार्केटिंग तो होई जाता परिशानी तो है ही है सबजी की फ्रूट की चोटी चोटी चीजों के लिए तो निकलना ही पड़ता है बाहर कुछ महलाई महंगाई का मामला भी हो गया है क्या लगता है कुछ अंतर पड़ करनी पड़ रही है जहां लागडाउन के वक्त में वो कमा नहीं पा रहे हैं लेकिन जेव उनको खाली करनी पड़ रही है अशीश कुबार जैन इंडिया नीज दमो हूँ